कर दो किवें के वाइखे ऐसे थे अभिए साइन क्रासिज आए देखते हैं है है आए स्कूल के त्रिकोन मिति के विए सुटर है हमारा टॉपिक है त्रिकोन मिति के फेंगा त्रिकोन मतलब है त्रिकोण का मतलब है त्री त्री का मतलब ती प्लस कोण तीन कोणों का मापन तीन कोणों का मापन हमें करना है अगर एक समकोण त्रिभूज है A B C तो ये A B जो है ये आपका का मग देखें तो आपका हाइपोटानियष है Sorry परिपेंड्रिकुलर है ये और ये BC जो है आपका ब्य अज़ै और ये जो है आपका हाइपोटेनियष है कि दी में अगर इसको बात करें तो ये आपका लंब है यह अधार है यह कांड इसके इसाब सेगर हम इसका फार्ड़ बनाएंगे इसमें तीनों कोड़ों का मापन करना है सबसे पहला पॉइंट इसका होता है साइन थीटा साइन थीटा पराबर हम लिख सकते हैं पी अपान बी इँलिष के बच्चों के लिए फायदेंड है पर्पेंडिकुलर पर बाइंझ इस इस तरह सब्सकर हम करेंगे तो सक्टीटा पराबर आपका हो जाएगा एच बाई, d और कौसक थीटा बराबर आपका को महाईगा कॉट्वीटा नौट बहुत असान तरीके से भाव पराबर आपका हूँएगा बीबाई, ती, ती तो बहुत आसान तरीके से भी सॉल्व कर सकते हैं हमने बताया कि जो लम्भ होता हिंदी के लिए इस तरह से हम याद करते हैं लाल बटे कफका से इंगलिज के बच्चों के लिए एक बहुत ही सही है तरीका याद करने का हमने लंब को क्या बताया परपेंडिकुलर उसके बाद परपेंडिकुलर के इससे हम formulae बना सकते हैं यह साइन थीता होजाएगा यह स्कॉछ एक सेखो और कॉट इस से हम जितने फ़र्मले हमने बनाये इससे बना सकते हैं फिर हम इसकी सो समकाएं देखते यह हैं पहले सो समका है साइनिसे फॉरृइर थीटा प्लस कॉष स्कॉछ थीटा बराबर वन कौस कोयर थीटा का दीनका लेंगे तो यह हो जाएगा वन माइनस इसrep vaccin qA थीटा उता है कौस लेकिन sentido conflict की यह हो जाएगा कउसट करेंगे वेरीन का एक कोट स्कौर थीटा माइनस बन और साल्व कर सकते हैं इसको जो जाएगा कॉसेग स्कॉयर थीटा माइनस कॉट स्कॉयर थीटा एसकॉयर टू बन बताया था लाल बटे कक्का का सूत्र उसको इंग्लिश मेडियों के बच्चों के लिए भी मैंने बनाया है वह है पी बी पी अपॉन एच एच बी इसको आप कह सकते हैं पंडित बद्री पर साथ हर हर बोले यानि की पी बाई एच बी बाई एच और पी बाई बी इंग्लिश मेडियों के बच्चों के लिए पी से परपेंडिकुलर एच से हैपोटेनियस बी से बेस तो यह आपका बहुत ही अच्छा है और उसके बाद हमारा भी सोसमकाएं बच्ची हुई है तो उसमें है 1 प्लस 10 स्कॉायर थीटा इसकॉल टू छिट एसक इसकॉल थीटा और फिर 1 बराबर हो जाएगा छिट स्कॉायर थीटा माइनस 10 स्कॉयर थीटा फिर और इसको अगर सॉल्फ ये 10 square theta की बेले निकालना है तो 10 square theta बराबर आपका हो जाएगा 6 square theta minus 1 अब हम 2 के फार्म में चलते हैं अगर हमें sin 2a की बेल फार्मला निकालना है तो ये आपका हो जाएगा 2 sin a into cos a sin 2a का फिर और फार्मला भी है 10 के पदों में तो आपका हो जाएगा 2 tan a upon 1 plus 10 square a कास 2a के बहुत सारे फार्मले हैं तो कास 2a बराबर हो जाएगा आपका 2 cos square a minus 1 कास 2a के और फार्मले देखती है कास 2a बराबर एक होता है कास square a minus sin square a और फार्मले कास 2a के यह हो जाएगा 1 minus 10 square a upon 1 plus 10 square a फिर 10 2a का 10 2a बराबर हो जाएगा 2 tan a upon 1 minus 10 square a बहुत सारे फार्मले हैं बना सकते हैं हाफ एंगल में भी इनके फार्मले चला जा सकते हैं जैसे sin a का फार्मला हो जाएगा 2 sin a by 2 into cos a by 2 cos का अगर हम फार्मला बनाना चाहें तो cos a बराबर हो जाएगा 1 minus 2 sin square a by 2 और फार्मले चाहेगा 2 cos square a by 2 minus का 1 cos square a by 2 minus sin square a by 2 a plus b के फार्मले sin a plus b यह हो जाएगा sin a cos b plus cos a sin b इसका अगरा फार्मला है sin a minus b का यह हो जाएगा sin a cos b minus cos a sin b फिर cos a plus b बराबर cos a cos b minus sin a sin b फिर cos a minus b बराबर cos a cos b plus sin a sin b tan a plus b बराबर tan a plus tan b upon 1 minus tan a tan b फिर इसका अगरा फार्मला है tan a minus b का यह हो जाएगा tan a minus tan b upon 1 plus tan a tan b बच्छोन उसका झार्मला है यह झांको बार्मला है अगरा को पूर्मला है